नमस्कार मैं कुसुम आप देख रहे हैं खबर हर पर नहीं जाएए रुख करते हैं आच्छी कुछ खास सुर्ख्यों की ओर गौालियर हाईवे से इंदों की तरफ जारे प्लास्टिक दाने से ब्रेड ट्रक में अचानक बीशनाक लग गई यह ट्रक पनिहार बढ़गाओं के पास डेवाड़े से टकरा गया था टककर से उसमें हुए सौर्ट सरकेट से अचानक आग लग गई प्लास्टिक दाना भरा हो गया महीं पुलिस आग को लेकर जान परताल में चुट गई है दरसल पनिहार थाना चेत्र के बड़ा गाओं इस्तित ग्वालियर हाईवे से इंदों की तरफ जा रहे ट्रक में अचानक आग लग गई यह ट्रक प्लास्टिक दाना लेकर इंदों की तरफ जा रहा था दे पर जाने के लिए घंटों मसकत करनी पड़ी है कई गंटों की मसकत के बाद फाइट विगेंड ने आग पर कऊ पाया बदा जा रहा है कि ट्रक चला रहा था जिसका टायर फट जाने एकान महां डवाइडर से टकरा गया और सोर सेकेट से उसमें आग लग गई फिलाल इस आ टेनर में आग लगी है जिसे सुचना प्राप्त होते ही हैड़ कोड़ियां रवाना की गई आग को पूल रूप से काबू किया गया ड्राइवर चालक के द्वारा बताया गया कि इसमें प्लास्टिक का सामान था जिसमें फोम भी सप्लाइए किया गया तब जाके पूल आग लगने का कारण संबब्ता शॉट सर्किट हो सकता है कोई सपार्क हो सकता है ओवर रीटेड होने के कारण प्लास्टिक मेल्ट हुई और वो फायर प्रेदूस हो गया पता देगा गया आज आग इसी तो कोई सब्भावना नहीं है जो सथा ही एना के गयते है कुछ ऐसा पन्यार से होते हुए अपने आगे इंडौर की तरफ कहीं गाड़ी जा रही थी अभी कागज नहीं आए है ना चालान पेश हुआ है चालान जैसे ही वो फायर रेपोर्ट ली जाएगी तो उसके बारे में स्वता ही जानकारी मिल जाएगी आग से आखलन अभी नुकसान का कोई नहीं उपाया है क्योंकि अभी कागज उनके द्वारा पेश नहीं किये गए है कितने का मटेरियल था कितने की बिल्टी थी लाखों में हो सकता है अनमानित नुकसान